राजस्तान में अशोग गहलोत और पाइलिट के बीच फिर से खींस्टान होने पर हरी शावत का बयान कहा लोगतांत्रिक पार्टी में बाचीज से निकल जाता है हर चीज का हल कहा राजस्तान में मंत्री मंडल का विस्तार होगा पिथोड़गर में सैनिक सम्मान समारों में केंद्री रक्षा मंत्री राजनात सिंग ने की शिरकत मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी भी समाहरों में शामिल सैन ने धाम के लिए मंगवाई गई शहीदों के आंगन की मिट्टी चुनावी मौसम में फिर गर्माया देवस्थानम बोड का मुद्दा तीर पुरोहितों ने सरकार से की देवस्थानम बोड को रद करने की मांग 22 नमंबर से देहरादून में बुलाई गई महापंचायत उत्राखन पहुंची महिला सशक्तिकरन एवंबाल विकास मंत्री रेखा आर्या ने विकास कारियों को लेकर अधिकारियों के साथ की समीक्षा बैठक मुख्य मंत्री की घोशनाओं को लेकर अधिकारियों को दिये सक्त निर्देश कहा 2017 से अब तक जो वादे किये गए थे वो लगभग पूरे हुए बाकी परतेजी से हो रहा काम तीनों ग्रिशी कानूनों की वापसी के फैसले पर अलमोडा के सांसद अजय टम्टा ने पीएम की तारीख की कहा भाजपा सरकार देश के सभी किसानों के हित में कर रही है काम पौडी के नगरपाली का धक्ष यश्पाल बेनाम ने चौबठा खाल विधानसवास्तीट से चुनाव लड़नी की जाहिर की इच्छा भाजपा हाई कमान से इस सीट से टिकेट डेनी के लिए करेंगे बाची जोशी मट में बाबा बदरी के कपाट शाम छे बदकर 45 मिनट पर शीट काल के लिए बंद इस साल अब तक 1,96,190 दर्शनार्थियों ने बाबा बदरी विशाल के दर्शन का पुन्ने लाब लिया सेना के जवानों ने बजाई विशेश धुन मुरादाबाद में डॉक्टरों के लापरवाही ने लिए घाहल शक्स की जान सडक हाथ से में घाहल शक्स को नीजी ऐस्पTAL की अमरजनसी में तैनार डॉक्टरों ने मरत घोशिट किया जिला अस्पताल के डॉक्टर ने भी पुलिस को घायल शक्स की मौत की पुष्टी कर दी और रात भर मौर्चरी में ठंड में लेटने और इलाज ना मिलने सो शक्स की मौत हो गई स्वास्ते विभा के अधिकारी मामले की कर रहे जांच श्रावस्ती जिलास्पताल में दबाओं और जरूरी उपकरणों की खरीद में करोडों की गड़बड़ी का मामला आया सामने लगभग पॉने दो करोड के घोटाले की आशंका डियम ने जिलास्पताल में निर्मान और इंस्टूमेंट खरीद की जांच के लिए सीडियों के अध़क्षता में टीम का किया गठन पिछले पांच साल के रिकॉर्ड की होगी जांच राय बरेली के जिलास्पताल में लगा गंदगी का अमबार हैली बदबू से मरीजों और तिमारदारों का खड़ा होना मुहाल पैर में प्लास्टर बांदे एक महिला बॉट के बाहर जमीन पर लेटी दिखी स्वास कर्मी भी रहते नदारत जालोन में सदर तालाव के निरिक्षन के लिए प्रशास्टिक अमले के साथ पहुँची डियम प्रियंका निरंजन और एसपी रवी कुमार अतिक्रमन और कबजा किये तालावों को कबजा मुक्त कराने का आदेश सालाव के सौंदरे करण के भी दिये निरिदेश कदोरा कस्बे के सदर तालाव का मामला सिधात नगर में डी एपी खात को लेकर हाहा कार किस्ति थी सरकार के दावों के बावजूद किसानों को नहीं उपलब्ध हो रहा समुचित मात्रा में खात बलिया के सिला क्रिशी अधिकारी ने गोपनियों सूचना पर की छापे मारी बलिया बॉर्डर के फास महू जनपत के बेलरुआ के मोहन सराय गाउं में पैकिंग करते पकड़ी गई आगरा में बहरे यमना में प्रदूशन से नदी में मर रही मशलियां इस मौसमें पानी में ऑक्सिजन की हो जाती है कमी शेहर के नबे में से 29 नालों को टेप कराया गया गाजियाबाद के सहीवाबाद थानक शेत्र के रजनी गंदा अपार्टमेंट के पास ब्रिंदावन ग्रीन सोसाइटी के आगे चेन इस नेचरों को दिखा आतंग काशिपूर के व्यापारी ने अपनी लाइसेंसी पिस्टॉल से चलाई गोली एक शक्स खायल भीड ने व्यापारी को पकड़ कर बीटा पुलिस ने व्यापारी को हिरासत में लिया आगरा में अधिवक्ताओं ने केंद्री राज्यमंत्री प्रोफेसर एस्पी सिंग बगेल के आवास के सामने किया प्रतर्शन आगरा में हाई कोड स्थापना की कर रहे है मांग शागण स्थाना प्षेतर का मामला